CUET UG 2024 student के लिए तीन बड़ी प्रॉब्लम है। अगर ये तीन बड़ी प्रॉब्लम वो सॉल्व नहीं करते हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है किस तरीके से उनका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, उनके माइंड में जो डाउट है अगर वो डाउट नहीं क्लियर होता है तो निन्यानवे प्रतिशत स्टूडेंट गलती कर रहे हैं और ये गलती उनको काउंसलिंग में झेलना पड़ेगा। यहाँ तक कि जब वो CUET UG 2024 का एग्जामिनेशन देने के लिए जाएंगे वहाँ पर भी उनको प्रॉब्लम क्रिएट होगा। ये जो प्रॉब्लम है वो आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन यानी सब्जेक्ट सिलेक्शन से रिलेटेड और साथ ही साथ Exam Pattern से रिलेटेड है, क्योंकि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करोगे उसके पैटर्न के बारे में डीपली नहीं पता होगा तो फिर आप तैयारी अच्छे से नहीं कर पाओगे, कितनों आप किताब पढ़ लीजिएगा। सबसे पहला जो प्रश्न है, ट्वेल्थ में साइंस था, यानी बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम से थे, उसके बाद CUET UG में आर्ट्स के सब्जेक्ट है उनके पास, उन्होंने आर्ट्स वाले सब्जेक्ट सेलेक्ट किए डोमेन पेपर में, तो किसे पढ़ना है? क्या उनका जो ट्वेल्थ में साइंस पेपर था किसी का पीसीएम होगा यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, या फिर किसी का फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होगा, तो वो ट्वेल्थ वाले पेपर को पढ़ेंगे या फिर सीयूईटी में जो पेपर सेलेक्ट किए हैं उस पेपर को पढ़ेंगे। इसी में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये भी क्रिएट हो रहा है कि ट्वेल्थ में स्टूडेंट का साइंस है, तो फिर अगर वो ग्रेजुएशन में आर्ट्स में वो लेना चाहते हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी के कोर्स में आर्ट्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो वो किस तरीके से पार्टिसिपेट करेंगे? क्या उनको साइंस पेपर ही लेना होगा या फिर आर्ट्स पेपर लेना होगा? तो देखिए, सबसे पहले दूसरे सवाल का जवाब देता हूँ। अगर वो साइंस वाले स्टूडेंट है और आप किसी भी यूनिवर्सिटी को टारगेट करना चाहते हो तो उस यूनिवर्सिटी में साफ-साफ तौर से एलिजिबिलिटी दी हुई है। मैंने इसके रिगार्डिंग कई बार वीडियो में बताया है, प्रोग्राम के बगल में आपका साफ-साफ वहाँ पर एलिजिबिलिटी दिया रहता है कि बीए कोर्स अगर आपको लेना है तो ये लैंग्वेज पेपर लेना होगा, ये डोमेन पेपर लेना होगा और ये General Test Paper लेना होगा। तो उस तरीके से आप जिस यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हो, देखिए टोटल तो 290 प्लस यूनिवर्सिटी है, अब एक एक करके मैं आपको बताऊंगा तो सोचिए कितना वक्त लगेगा। तो कम से कम आपको जो भी यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहे हो तो उस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग आप लोग सीयूईटी में भी जाकर आप देख सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट जो CUET UG का है, या फिर अगर जो बड़े बड़े सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उस यूनिवर्सिटी पर भी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी वो सारा कुछ अवेलेबल होता है। तो दोनों में से कहीं पर भी आप जाकर देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। बहुत सारे यूनिवर्सिटी में ऐसा भी है जहां पर साइंस वाले स्टूडेंट साइंस ही लेना पड़ेगा उनको, और बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटी है जहां पर उनको अगर आर्ट्स पेपर लेना होगा बीए में या फिर बीए प्रोग्राम में तो उनको आर्ट्स लेना होगा, यानी सब्जेक्ट सेलेक्ट करना होगा आर्ट्स वाले डोमेन पेपर। तो इस तरीके से अलग अलग यूनिवर्सिटी अलग अलग अपना अपना सब्जेक्ट सिलेक्शन कॉम्बिनेशन रखती है, उसके अकॉर्डिंग यानी यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग आपको सेलेक्ट करना होगा। अब ये प्रश्न यहाँ पर देखते हैं कि ट्वेल्थ में साइंस था, CUET UG में आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं, तो किससे पढ़ें? देखिए ट्वेल्थ में जो पेपर था उससे मायने कुछ नहीं रखता, याद रखिएगा। CUET UG आपने फॉर्म फिलअप किया होगा, उसमें जो भी सब्जेक्ट आपने फिल किया, जैसे कि साइंस वाले विद्यार्थी आर्ट्स वाले पेपर फिल किए, जैसे कि पॉलिटिकल साइंस या फिर हिस्ट्री, ठीक है, इस तरीके से आर्ट्स वाले अगर आपने पेपर फिल किए हैं तो आपको आर्ट्स वाला ही पेपर पढ़ना होगा, साइंस वाला नहीं पढ़ना होगा। जो आपका सीयूईटी के फॉर्म में सब्जेक्ट चूज किया हुआ है, फिलअप किया हुआ है, वही पेपर पढ़ना है। आगे बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन था कि आधा क्वेश्चन ऑनलाइन होगा या फिर आधा क्वेश्चन ऑफलाइन होगा। यानी कहने का मतलब है जब आप एग्जाम सेंटर में बैठोगे तो वहाँ पर टोटल, जैसे डोमेन पेपर में टोटल 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको केवल और केवल 40 का ही जवाब देना है।
तो क्या 40 में 20 क्वेश्चन आप ऑफलाइन पेपर में दोगे और 20 क्वेश्चन ऑनलाइन में दोगे? इस तरीके से स्टूडेंट का डाउट है, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, याद रखिएगा। ऑफलाइन और ऑनलाइन का माजरा क्या है ध्यान से समझिएगा। अगर जिस भी पेपर का फॉर्म फिलअप, जैसे लैंग्वेज पेपर इंग्लिश का अगर फॉर्म हाई लेवल चला जाता है, बहुत ज़्यादा जनसंख्या हो जाता है बच्चों का, जिन्होंने CUET UG 2024 में लैंग्वेज पेपर इंग्लिश का लगभग 2 से 2.5 लाख के अगर पार चला जाता है उसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप, तो उस पेपर का ऑफलाइन एग्जाम होगा। जैसे आप लोग ओ एम आर सीट पर एग्जाम देते हो, ओ एम आर सीट पर आप लोग एग्जाम 12वीं का दिए होंगे या फिर किसी भी कक्षा में अगर आप लोग दिए होंगे, उसी तरीके से एग्जाम होगा और वो भी एम सी क्यू बेस्ड ही क्वेश्चन उसमें रहता है। लेकिन अगर किसी का फॉर्म 2 लाख से कम अगर रहेगा, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर कम रहेगा, उस सिचुएशन में आपका ऑनलाइन ही एग्जाम होगा। मेरे चैनल में सबसे पॉपुलर वीडियो में एक वीडियो मिल जाएगी लाइव ऑनलाइन टेस्ट वाला, उसको देखिए, आपको पूरी डिटेल से समझ में आएगा ऑनलाइन किस तरीके से एग्जाम कंडक्ट होता है, क्या-क्या गलती नहीं करना चाहिए ऑनलाइन एग्जाम देते समय। साथ ही साथ बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में ये भी डाउट होता है कि ऑनलाइन का मतलब समझते हैं कि घर में बैठ के, बिल्कुल आप गलत सोचते हैं। ऑनलाइन कहने का मतलब है कंप्यूटर में, सीबीटी मोड, याद रखिएगा कंप्यूटर में आपको एग्जाम सेंटर में जाकर वहां पर एग्जाम देना होता है। और बात रही ऑफलाइन वाला एग्जाम किस तरीके से होगा, उसमें भी बहुत सारा प्रॉब्लम है, उसको भी हम लोग एक नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सारा डाउट क्लियर करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि ये वाला डाउट आपका क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से क्वेश्चन रहने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अनलिमिटेड यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट किए हो, यानी लगभग 10 से 12 यूनिवर्सिटी आपने सेलेक्ट किया है, कुछ राज्य की यूनिवर्सिटी सेलेक्ट किए हैं, अगर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं मिल पाती है तो राज्य वाले में एडमिशन ले पाओगे, और कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी आपने सेलेक्ट की है, तो कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़े समझ में नहीं आ रहा है। ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन नंबर 1 के जैसा क्वेश्चन है, क्योंकि यूनिवर्सिटी आप लाखों सेलेक्ट करो उससे कोई भी मतलब नहीं है। जो आपने CUET UG 2024 में सब्जेक्ट को सेलेक्ट किया है, जितने सब्जेक्ट आपने चूज किए, मैक्सिमम कितना आप सब्जेक्ट चूज कर सकते हो, 6 सब्जेक्ट चूज कर सकते हो, 6 से ज़्यादा आप सब्जेक्ट चूज नहीं कर सकते हो। तो 6 सब्जेक्ट अगर आप मैक्सिमम चूज किए हो तो 6 ही सब्जेक्ट आपको पढ़ना होगा, ठीक है। CUET UG 2024 का जो फॉर्म फिलअप किए होंगे वहां पर आपको सब्जेक्ट चूज करने के लिए ऑप्शन मिला होगा, तो वही सब्जेक्ट आपको पढ़ना होगा। उम्मीद करते होंगे कि ये सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और नए व्यूअर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और जो भी डाउट है माइंड में कमेंट बॉक्स में जरूर उसको टाइप कीजिएगा, ताकि उसके रिगार्डिंग मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ। मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में।